जय श्री कृष्णा, राधे राधे।
शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी को दिन है और माँ लक्ष्मी सुख, वैभव, विलास की देवी हैं। और शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी की अगर आराधना की जाए तो आपके जीवन के हर कष्ट मिट जाते हैं। शुक्रवार के दिन कुछ ऐसी वस्तु है जो भूल कर भी किसी को नहीं देना चाहिए, वरना माँ लक्ष्मी चली जाती है। तो आज हम आपको विशेष प्रयोग बताएँगे। तो वैसे तो हर दिन हर एक भगवान के लिए समर्पित है और हम दिन के अनुसार भगवान की पूजा करते हैं और सब दिन का महत्व भी अलग है। तो धन की आवश्यकता हर किसी को है, बिना धन का गुजारा करना असंभव है। इसीलिए शुक्रवार के दिन अगर धन की देवी माँ लक्ष्मी की विधिवत पूजा करें तो आपके मन की इच्छाएँ शीघ्र अतिशीघ्र पूरी होती है। धन एक ऐसी वस्तु है जिसके बिना सब कुछ अधूरा है। धन प्राप्ति के लिए कितने मेहनत करते हैं, जॉब करते हैं, व्यापार करते हैं, हार्ड वर्क करते हैं और लोग धन पाने के लिए कभी-कभी तो गलत काम भी करते हैं। लेकिन देखिए, धन सही मार्ग से पाया जाए तो सर्वोत्तम। पर आज हम बात करेंगे कैसे आप माँ लक्ष्मी को सिंपल तरीके से प्रसन्न करें कि जीवन में खुशियाँ चली आए। एक तो शुक्रवार के दिन कोशिश करें कि सफ़ेद, पूर्णतया सफ़ेद नहीं, सफ़ेद यानी ब्राइट वाइट जो होता है उस कलर का कपड़ा पहने तो माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं, क्योंकि माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए चमकीला वस्त्र अति आवश्यक है। एक छोटा सा काम कीजिए, एक पीला रंग का कपड़ा ले लें, इसमें पाँच कौड़ी, एक चुटकी केसर, चांदी का सिक्का और इस, इस सभी चीज़ों को बांध कर अपने माँ लक्ष्मी के सामने समर्पित कर दें और उसके बाद धन के स्थान पर रख दें। अगर पीला कपड़ा ना हो तो लाल कपड़ा भी चलेगा या गुलाबी रंग भी चलेगा। धन की मुश्किलें दूर होती हैं, कर्जों की समस्या समाप्त हो जाती है। बहुत सिंपल प्रयोग है, आप किसी भी शुक्रवार ये प्रयोग कर सकते हैं। याद रखिए, पीली कौड़ी पाँच लेनी है, एक चुटकी केसर और एक चांदी का सिक्का। अगर चांदी का सिक्का ना हो तो एक रुपये का कॉइन भी रख सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है ना, पति पत्नी में तनाव बहुत होता है। एक बात याद रखिएगा, शुक्रवार के दिन पति पत्नी कभी भी झगड़ा ना करे, वरना झगड़ा जल्दी खत्म नहीं होगा। और दूसरी बात, अगर पति पत्नी में बेवजह तनाव हो तो शुक्रवार के दिन सफ़ेद खीर, सफ़ेद मिठाई बनाइए और एक दूसरे को खिलाइए तो प्रेम बढ़ेगा। वैसे इस दिन दही खाकर घर से निकलना चाहिए। दही चीनी खाकर या दही मिश्री खाकर घर से निकलें तो हर कार्यों में सफलता मिलती है। अगर शुक्रवार के शुक्रवार ये उपाय करें तो किसी भी काम से आप जा रहे हैं तो शुक्रवार के दिन दही मिश्री खा के ही निकले तो माँ लक्ष्मी प्रसन्न भी होंगी, कार्यों में सफलता मिलेगी।
चूँकि माँ लक्ष्मी सौभाग्य की देवी हैं तो जीवन में सुख सौभाग्य भी देती हैं और अच्छा स्वास्थ्य भी देती हैं। और माँ की प्रार्थना करने से संपत्ति की वृद्धि होती है, संतान की प्राप्ति होती है। इसीलिए शुक्रवार के दिन आप अगर पास में आपके कहीं पर माँ लक्ष्मी का मंदिर है, श्री हरि का मंदिर है, तो वहाँ पर आप चाहें तो बतासा अर्पित कर दें। आपको, आपके पास और ज़्यादा है तो आप शंख या कौड़ी भी अर्पित कर सकते हैं, कमल का पुष्प अर्पित कर सकते हैं, मखाना अर्पित कर सकते हैं। लेकिन आप सिर्फ बतासा भी अगर अर्पित करें तो उससे भी माँ लक्ष्मी प्रसन्न होगी, क्योंकि शुक्रवार के दिन बतासा अर्पित करने का विशेष विशेष विधान है। सफ़ेद वस्तु से माँ अतिशीघ्र प्रसन्न होती हैं, जीवन में सुख सौभाग्य देती हैं। अब कहते हैं घर में किसी भी समय लक्ष्मी आ सकती है, लेकिन शाम का वक्त एक ऐसा वक्त होता है जब माँ लक्ष्मी आती ही आती हैं। इसीलिए शाम के वक्त कुछ ऐसे काम हैं जो भूल कर भी नहीं करना चाहिए, जैसे झाड़ू नहीं लगाना चाहिए, घर की सफाई नहीं करवाना चाहिए, घर में अंधेरा मत रखिए, पूरे घर में लाइट जलाइए, रोशन कर दीजिए घर को। घर के मुख्य दरवाजे पर जो होता है, दरवाजे के पास आके बैठिए मत, साइड में बैठिए, रास्ता को खुला छोड़ दें ताकि माँ लक्ष्मी आ सकें। घर में झगड़ा लड़ाई जैसी चीज़ें मत करें, वाद विवाद ना करें। वैसे तो माँ लक्ष्मी को इत्र बहुत पसंद है। आप अगर शुक्रवार के दिन गुलाब का इत्र माँ लक्ष्मी को भेंट करें और नित्य प्रातः आप चाहें तो रुई में लगाकर भी उन्हें समर्पित कर सकते हैं और इसके बाद अपने खुद को आप नाभि में लगा सकते हैं। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी मानसिक शांति देती हैं और धन की बरकत देती हैं। तो ये बहुत सिंपल प्रयोग है। आप नियमित रूप से गुलाब का इत्र माँ को अर्पित करें, फिर अपने भी लगा लें, तो इससे आपका भाग्योदय होता है। तो शुक्रवार के शुक्रवार भी अगर आप करते हैं तो जीवन जीना सरल हो जाएगा, जीवन की मुश्किलें समाप्त हो जाएगी। गाय को अगर शुक्रवार के दिन आप रोटी खिलाएं अपने हाथों से तो माँ लक्ष्मी हमेशा के लिए आपके घर में रहती हैं, कहीं नहीं जाएंगी। तो अपने हाथों से गाय को रोटी खिलाने का अभ्यास भी बना सकते हैं। हमेशा ही अपने घर को स्वच्छ बनाए रखें, पवित्र बनाए रखें और शाम के समय किसी को भी पैसे मत दीजिए किसी भी दिन। लेकिन शुक्रवार के दिन वो कौन सी वस्तु है जो भूल कर भी किसी को नहीं देनी चाहिए? देखिए, दही तो पूरे दिन में आप कभी भी ना दें, हमेशा याद रखिए। लेकिन शुक्रवार के दिन दही तो कभी भूल से भी ना दें, चाहे सुबह हो, दोपहर हो या रात हो या शाम। रात में दही तो किसी भी दिन किसी को ना दें। ये आप जैसे ही दोगे खड़े खड़े लक्ष्मी आपके घर से चली जाएगी। ध्यान रखना है आपको। देखिए, जहाँ पर मोर यानी कि मोरपंख मयूर होता है ना, पीकॉक, तो जहाँ पर नृत्य करते हैं अगर वहाँ की आपको कभी मिट्टी मिल जाए तो थोड़ा सा लाकर ज़रूर रख लीजिएगा एक लाल रंग के कपड़े में बांधकर। कहते हैं इससे धन लाभ होता है, तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। वैसे घर में एक तुलसी का पौधा ज़रूर लगाइए और उसके नीचे आप किसी दिन दीपक जलाएं ना जलाएं, पर शुक्रवार के दिन ज़रूर जलाइएगा।
सफ़ेद चंदन का तिलक लगाइए नियमित रूप से कंठ में, कलाई में, माथे पर या हल्दी का भी लगा सकते हैं। चांदी का अगर चौकोर टुकड़ा, चांदी का स्क्वायर टुकड़ा अगर शुक्रवार के दिन और चंदन की लकड़ी अपनी मन्नत बोल के किसी नदी में बहते हुए पानी में प्रवाहित कर दे तो मन्नत पूरी होती है। अगर नित्य दिन एक ही बेलपत्र सही पर माँ लक्ष्मी को अर्पित करना शुरू कर दें नित्य प्रातः, शुक्रवार के दिन से शुरू करके या आप किसी भी दिन से कर सकते हैं जिस दिन आपके लिए संभव हो, तो माना जाता है लक्ष्मी स्थिर हो जाती है। हमेशा ही अपने आप को थोड़ा सा इत्र वगैरह लगा के एकदम से सुगंधित बनाए रखें। जो लोग चाहते हैं कि संतान की प्राप्ति हो, उन्हें अपने घर में हर श्रृंगार का पौधा लगाना चाहिए। अगर जीवन में धन की ज़्यादा मुश्किल हो, कलह क्लेश ज़्यादा रहता हो, तब थोड़ा सा धनिया, साबुत धनिया आप पानी में भिगो दें और उसको अपने घर के गमले में, मिट्टी में कहीं भी लगा दें। इसका जो पौधा निकलेगा घर में सुख शांति लाएगा, निगेटिव ऊर्जा को दूर रखेगा, आपस में प्रेम बढ़ाएगा। तो संतान की चाहत है तो हर श्रृंगार का पौधा घर में लगाइए, नियमित रूप से पानी दीजिए, जैसे आप अपने छोटे बच्चे को देखभाल करते हैं वैसे ही कीजिए। यकीन मानिए जैसे जैसे ये पौधा बड़ा होगा संतान की प्राप्ति होने की प्रबल संभावना बन जाएगी। तो शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी को आप मखाने की खीर, चावल की खीर या फिर आप चाहें तो सफ़ेद मिठाई यानी दूध की बनी हुई मिठाई भी अर्पित कर सकते हैं। इससे भी लक्ष्मी स्थिर रहती है, घर में प्रेम बढ़ता है और सब कोई मिलकर खाइए। और शुक्रवार के दिन जहाँ तक संभव हो प्रेम से रहिए, खासकर पति पत्नी। तो पहली चीज़, दही किसी को नहीं देनी चाहिए शुक्रवार के दिन। दूसरी चीज़, आप शुक्रवार के दिन जहाँ तक संभव हो अपना सुहाग का सामग्री किसी से शेयर ना करें, ध्यान रखिएगा। फिलहाल विदा लेंगे, धन्यवाद।